एक पत्नी की अपने पति से सिर्फ एक यही गुजारिश होती है कि जब कभी मैं उदास हूँ या फिर कभी परेशान हूँ, तुम मुझे अपने सीने से लगाकर सिर्फ इतना कह दो कि तुम अकेली नहीं हो, मैं तेरे साथ हूँ। किसी भी कार्य में अगर आप अपने आप को कम समझने लगे तो आपका पति आपके साथ आपकी हिम्मत बनकर खड़ा रहे और आगे बढ़ने का हौसला आपको हमेशा देता रहे। एक लड़की अपना सब कुछ छोड़कर एक पति के लिए अपने ससुराल आ जाती है, लेकिन जब वही पति उसको अपने बराबरी में खड़े करने की अपेक्षा अपने पाँव की जूती समझने लगता है तो एक महिला पूरी तरह से बिखर जाती है। और जब एक महिला पूरी तरह से बिखर जाती है तो घर भी नहीं चल पाता। आपने सुना होगा कि अगर एक औरत है तभी घर है, औरत के बिना घर भी नहीं होता। दोस्तों, पति की हरकतों से परेशान रहकर आपने जीवन से मुंह मोड़ लिया है। आपका क्या कसूर था अगर आपने अपने पति से शादी की? अब आपका पति आपकी उम्मीदों पर खरा नहीं उतरा, आप दिन रात परेशान रहती हैं, सिर्फ एक पल भर के साथ के लिए आप उनकी गुलामी सहती हैं। पति बाहर सारा दिन बाहर रहता है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में है, नशा करता है, जुआ खेलता है, दिन रात आपको ताने मारता है, आपके साथ मारपिटाई करता है। आपने सब सहा, लेकिन अब नहीं, अब बारी आ चुकी है आप उनको अपने वश में कर लें। अगर आपने भी बहुत सम, सोच समझकर ये फैसला लिया है कि आप अपने पति को अपने काबू में करेंगी तो आपका ये फैसला बहुत ही कामयाब साबित होगा। आज हम आपको बताएंगे अपने पति को काबू में करने का एक ऐसा चमत्कारी टोटका जो आपकी ज़िंदगी बदल देगा। लेकिन इसके लिए सबसे पहले आपको आज के हमारे इस YouTube channel Love Guru अजमेर वाले को सब्सक्राइब करना होगा, बेल आइकन को प्रेस करना होगा ताकि नए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले दोस्तों। और हमारे इस यूट्यूब चैनल की वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। ये कोई खास वीडियो ना हो लेकिन आपकी ज़िंदगी में जो खुशियां हैं उसकी चाबी खोल देगा। पति जब किसी का उसके काबू में नहीं होता और नियंत्रण से बाहर होता है तो पूरी ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है। आज ये YouTube channel की वीडियो आपके पति को पूरी तरह से आपके नियंत्रण में कर देगी, सिर्फ एक टोटका कर लेने मात्र से। अब बात करते हैं उस चमत्कारी टोटके की जो आपको अपने पति को काबू करने के लिए प्रयोग करना है। इतना कामयाब साबित होगा आपके लिए ये टोटका कि पति फिर कभी भी आपके सामने जुबान निकालने की हिम्मत नहीं करेगा। पति को काबू करने के लिए काले तिल चाहिए होंगे। काले तिल को लेकर एक बहुत बड़ा सा दिया ले लेना है, चौमुखी दीपक होना चाहिए, उसमें सरसों का तेल डालें और मुट्ठी भर काले तिल उसमें डाल दें। चार बत्तियां लगाकर इस दिए को अपने पति के सर के ऊपर से रात को ग्यारह बजे के बाद बाद वार लें सात बार। अब इस दिए को रातों रात जाकर चौराहे के बीच जला दें। सिर्फ ये चमत्कारी टोटका उन महिलाओं के लिए जो पूरी तरह से अपने पति को नियंत्रण में करना चाहती हैं। दोस्तों, ये चमत्कारी टोटका आपकी ज़िंदगी में खुशियां भर देगा, आपका पति पूरी तरह से आपके नियंत्रण में होगा। यकीन नहीं तो टोटका आजमा कर देखें। दोस्तों, वीडियो में बताया गया टोटका अगर आपके लिए कामयाब साबित होता है तो वीडियो में कमेंट करना ना भूलें। आज हम आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेकर हाजिर होंगे। धन्यवाद दोस्तों, तब तक के लिए।